ये देखिए, ये हम लोग आज बनाएँगे plazoo pant में डिज़ाइन। तो यहाँ पर मैंने ये जो पैंट वाला कपड़ा है इस तरह से लेना है। इधर वाली सिलाई मतलब जो दोनों पैचों की होती है वो हमने यहाँ पर जॉइंट कर ली हुई है। साइड वाली यहाँ पर हमने बकरम ले लिया हुआ है। तो ये मेरा पेस्टिंग बकरम, यहाँ पर मैंने कुछ एक लेस ले ली हुई है जो मेरी हल्की सी एम्ब्रॉयडरी वाली लेस है। ये मेरी गोटा पट्टी लेस है और ये मेरा गोटा है। तो इन्हीं सब चीज़ों से हम लोग आज इसमें डिज़ाइन को रेडी करेंगे। तो यहाँ पर आपको हम बता दें, ये जो मैंने बकरम लिया हुआ है ये कितने इंच का लिया हुआ है। ये देखिए, मैंने 16 इंच का बकरम ये लिया हुआ है लंबा, और ये जो चौड़ा है ये मैंने तीन इंच में दो सूत कम लिए हुए हैं, ठीक है। इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे। यहाँ पर फोल्ड करने के बाद हम लोग अपने कंगूरे को बनाएंगे। तो कंगूरे बनाने के लिए इस तरह से ढाई इंच का चारों साइड से हमको बकरम लेना है और इसको एक एक साइड से फोल्ड कर कर यहाँ पर हमको कंगूरे शेप में इसको दे देना है, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब यहाँ पर हम इसी पट्टी पे इसको रखेंगे और इस पे एक मार्क कर देंगे ऐसे करके, जैसे हम करें इसी तरह से आप मार्क करेंगे, आपके कंगूरे आज हो जाएंगे, ठीक है। ये हमारे तीन कंगूरे आ रहे हैं, यानी कि टोटल पैंचे में छः कंगूरे आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम ड्रॉ कर देते हैं फिर से, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब इसको हम लोग कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये जो एक्स्ट्रा वाला बकरम था उसको कटिंग कर दिया हुआ है और इसको पेस्ट कर दिया हुआ है कपड़े पे, पैंचे पैंचे वाले साइड में। इस तरह से हमने एक कपड़ा लिया हुआ है। जितना मैंने बकरम लिया था उतना ही एक कपड़ा और लेते हुए इसको नीचे साइड से रखेंगे और कंगूरे के पास में सिलाई चला देंगे। बकरम के ऊपर नहीं चलानी है, बकरम के पड़ोस में चलानी है, ठीक है। ये हमने पूरी सिलाई चला ली। यहाँ पर हम लोग जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, इसे हमें कटिंग कर देना है, कंगूरे ही निकाल देने हैं अच्छे से, ठीक है। यहाँ पर देखिए, मैंने पूरा एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर दिया हुआ है। अब इस साइड से इसको फोल्ड करेंगे और अंदर की साइड को जो बाद वाला कपड़ा है उसको अंदर की साइड को कर देंगे और कंगूरे हम लोग अच्छे से सीधे कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, इससे सीधे कर लिए। अब इसके ऊपर एक सिलाई और चला देंगे, बिल्कुल करीब में चलानी है, बहुत ही अच्छे से चलाइएगा इसकी सिलाई, क्योंकि अगर इसमें भी गड़बड़ होगी तो आपकी।
ये देखिए इस तरह से लेस लगानी, हल्का सा कपड़ा आपको फोल्ड करना है, ठीक है, और फिर लेस रखनी है। जो पत्ती दिख रही है सिर्फ आपको वही वाला पार्ट बाहर निकालना है, बाकी सारा कपड़े के अंदर रख देना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हम इसके ऊपर स्टिचिंग कर देंगे, यानी कि सिलाई लगा देंगे एक अच्छी सी। अब दूसरी साइड पे आ जाएंगे, इसको भी इस तरह से फोल्ड करेंगे, ठीक है। और ये वाले पार्ट में हमें क्या करना है, ये वाली हम जो गोटा पत्ती इस इस साइड में हम लोग नहीं लगाएंगे, इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। अच्छे से फोल्ड कर दीजिए। और जो हमारी गोटा वाली जो लेस है, यहाँ पर हमने ये गोटा वाली लेस ले ली और इसको इसके ऊपर रखेंगे और इस पे एक सिलाई लगा देंगे, ठीक है, स्टिचिंग कर देंगे इसकी। यहाँ पर पहले से हमको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये कपड़े के ऊपर हम रखेंगे और अपने आप ही कपड़ा भी दब जाएगा और लेस भी साथ ही में हमारी लग जाएगी। डबल सिलाई लगाने की कोई हमें ज़रूरत नहीं है। ये देखिए हमने यहाँ पर एक पार्ट तो लेस का बना लिया, अब हम यहाँ पे दूसरा पार्ट लेस वाला बनाएंगे। तो इस तरह से फिर से आ जाते हैं ये यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरह से हमें pintucks डालनी है, तो कपड़े को आधा इंच फोल्ड करना है, ऊपर की साइड में उठाना है और फिर नीचे रख देना है, ठीक है। और यहाँ पर हम इसकी सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। ये हमारी pintucks पड़ जाएंगी। यहाँ पर ये देखिए हमने एक pintucks बना ली, इसी तरह से हम अपनी दूसरी pintucks बनाएंगे। ये देखिए मैंने दूसरी भी बना ली। अब जैसे मैंने पहले एक लेस बनाई थी उसी तरह से हम दूसरे साइड में भी यहाँ पर लेस बनाएंगे, ठीक है। पहले कपड़े को फोल्ड करेंगे, ठीक है, और फिर यहाँ पर हम अपनी गोटा पत्ती वाली लेस रख देंगे। ये देखिए आप अच्छे से देख लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ पर हमें इस तरह से लेस को रखना है और स्टिचिंग कर देनी है। ये बहुत ही इजी डिज़ाइन है और पहनने पे तो इसका लुक बहुत ही ब्यूटीफुल आता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि मैंने डिज़ाइन की कैसी बनाई है। और आप लोग अपने प्लाज़ो में डिज़ाइन डालकर कमेंट में पिक्स वगैरह या कमेंट करके बता सकते हैं कि कैसी लगी आपको हमारी ये डिज़ाइन। तो यहाँ पर इस साइड में भी हम लोग यहाँ पर गोटा लगा देते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से गोटा लगा लिया। अब हम दूसरा भी लगा देते हैं एंड करने के लिए, ठीक है। ये देखिए हमारी डिज़ाइन रेडी हो गई है पूरी, कितनी खूबसूरत लग रही है, ठीक है। ये पहन।